नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन चौहान, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं फेस स्क्रब, जो कि संतरे के छिलकों से बनने वाला है और संतरे को ऑरेंज भी बोलते हैं। तो आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं संतरे, और संतरे तो हम खा लेते हैं लेकिन छिलकों को हम फेंक लेते हैं, फेंक देते हैं। लेकिन अब इनको भी फेंकना नहीं है, इनका भी काम है कुछ। तो हमें संतरे के छिलकों को सुखा कर रख देना है। जितने ये अच्छी तरह से धूप में सूख कर तैयार न हो जाए उतने दिन तक आपको ऐसे ही रखना है। आपको जितना फेस स्क्रब बन, बनाना है उसके हिसाब से आप छिलकों को सुखा कर रख सकते हैं। कुछ दिनों के बाद आप देख सकते हैं मैंने संतरे के छिलकों को इतने हद तक सुखाया है कि क्रंची क्रंची हो चुके हैं, अच्छी तरह से सूख गए हैं। तो इसके लिए मैं एक मिक्सी का जार ले रही हूँ और उसमें संतरे के छिलकों को डाल रही हूँ, क्योंकि हमें इनको अच्छी तरह से पीसना है, इसका पाउडर बना लेना है। आप देख सकते हैं मैंने पाउडर बना लिया है। ये काफ़ी दरदरा पाउडर है जो कि स्क्रब करने में बहुत अच्छा होगा। तो स्क्रब बनाने के लिए मैंने लिया एक बाउल, और बाउल में मैं एक चम्मच के करीब ये संतरे के पाउडर मैं इसमें डाल रही हूँ। मैंने दो चम्मच के करीब ये पाउडर लिया है। आपको जितना स्क्रब बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। और उसके बाद मैं ले रही हूँ एलोवेरा जेल। आप जानते होंगे कि एलोवेरा जेल भी हमारे चेहरे के लिए कितना अच्छा होता है। तो एलोवेरा जेल मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल रही हूँ और इसमें अच्छी तरह से मिला लेना है इसको। आप पाउडर को पीस कर रख सकते हैं और रोज़ाना इसी तरह से बनाकर लगा सकते हैं। आपको हफ्ते में दो या तीन दिन तक लगाएंगे और कम से कम पंद्रह बीस दिन तक लगाएंगे तो आपको अपने चेहरे पर रिजल्ट इसका नज़र आने लगेगा। आप देख सकते हैं मैंने एलोवेरा जेल थोड़ा थोड़ा करके डाला इसमें और अच्छी तरह से मैं मिला रही हूँ।
और इसके बाद मैं इसमें रोज़ वाटर डालूँगी, यानी कि गुलाब जल, जो कि हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छा होता है। रोज़ वाटर हम इसलिए डाल रहे हैं इसमें कि हमारे स्क्रब थोड़ा थिन बनेगा, जिससे कि स्क्रब करने में हमें आसानी होगी। स्क्रब करने से हमारे चेहरे पर जो भी कील मुहासे दाग धब्बे होंगे वो आसानी से निकल जाएँगे और चेहरा बहुत ही ग्लोइंग होने लगेगा। मैं आपको अपने हाथों पर लगा के बता देती हूँ, आपको अपने चेहरे पर लगाना है और इसी प्रकार से हल्के हाथों से रब करना है और रब करने के बाद आप कुछ देर के लिए छोड़ दीजिए इसको। फिर गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो के पोंछ लीजिए। आप देखोगे कि आपका चेहरा कुछ ही दिनों में चमकदार और अच्छा बन जाएगा।